मतलब मोहब्बत कर रहे थे इसलिए मर्डर होगी, हर बातों में मर्डर। भैया मैं तो आश्चर्य है, मुझे समझ में नहीं आती है। रोपिएगा बबूल खाइएगा खजूर, और शीशे के घर में रह के पत्थर फेंकते रहते हैं। ये जमीन का जो लिटिगेशन है और ये जो शहर का शहर जमीन माफिया लोग, आम आदमी के जमीन पर गिद्ध दृष्टि है और भाई बहन के बीच भी लड़ाई लगा रहा है, बहन से लिखवा करके लगभग लड़ाई लगवा रहा है। अभी जो ये नया सर्वे हो रहा है, देखिएगा ना, घर घर झगड़ा होगा और कहना बहन तो अब तो राखियो नहीं मानेगा कुछ दिनों के बाद।
राजद के बड़े बड़े नेता पार्टी छोड़ रहे हैं, कैसे लेकर?
हाँ, अब सबका ठिका में चुनाव में कोई इधर गिरा उधर गिरा, झुमका गिरा, अरे तो आप हम ही सबका ठिका प्रवक्ता हम ही हैं। अरे हमको अपराध पर पूछे तो बोल दिए, हमको विकास पे पूछिएगा तो बोलेंगे, कहिएगा कहाँ मर गया तो वहाँ जाके 1 लाख टका दे आएंगे। हमको इतने ठो रखिए ना, हमको काहे फालतू में पढ़ाते हैं, हम कुछों में रहते हैं, पर इतने रहने दीजिए और कुछ ना।
जमीन सर्वे हो रहा है उसको लेकर भी करें कि धांधली हो रहा है, रिश्वत लिया जा रहा है।
अब भैया जमीन सर्वे तो ये झगड़ा का, ये भैया हरा कार्ड बट गया, लाल कार्ड बट गया, भूहदबंदी कानून लागू हो गया, गरीब को मिल गया, 3 दशमलव जमीन मिल गई, पलायन रुक गया है, 6000 पर कैपिटा इनकम बिहार का नहीं है। और ऊपर से आप इस सर्वे ला करके कर रहे हैं बहन का भी अधिकार, तो बहन को तो अधिकार है ही। यदि आप जिस तरीके से कर रहे हैं तो घर घर टूट जाएगा, अब पूरा घर घर झगड़ा ही कराएगा ये। इससे अच्छा बटेदारी कानून लागू कर दीजिए ताकि गरीब लोग का अधिकार हो जाए। भैया नेता जब आप चुनाव लेते हैं और कहते हैं हम यादव के ठेकेदार हैं, कोई कहता है राजपूत के ठेकेदार हैं, तो आप हमको बता दीजिए ना, इधर रखिए, आप हमको बता दीजिए कि कोई आदमी कह रहा है यादव के ठेकेदार और कोई आदमी कह रहा है राजपूत के ठेकेदार। तो भैया हाजीपुर में विपक्ष के नेता का भी ना क्षेत्र है हो, और 100 विधायक हैं, pappu yadav को 20 ठो विधायक होता ना, इस सरकार को घर से निकलने नहीं देते पदाधिकारी, और हिम्मत होता गरीब पर जुल्म कर लेना, बलात्कार कर लेना। 100 विधायक के बाद हाजीपुर आपका घर है। नित्यानंद बाबू भी यादव के कहते हम नेता है, वोट लेते हैं, कहाँ गए? चिराग बाबू के हैं। तो हमने कहा कि जब आप सुरक्षित और आवाज उठा ही नहीं सकते, डेली मौत पर मौत हो रही है, मर्डर पर मर्डर हो रहा है, तो आप हमको बताइए ना, मैं आप ही से पूछता हूं कि इससे अच्छा है ये नेता लोग जो घर में बैठ के मजे लेते हैं और हिम्मत नहीं होती है किसी की मदद करने की, तो आम आदमी से ज्यादा बेहतर है कि आम आदमी तो बचे, नेता लोग बच के क्या करेंगे? हा?
यूनिफाइड पेंशन स्कीम को लेकर के सर,
हाँ
यूनिफाइड पेंशन स्कीम को लेकर के सर केंद्र सरकार ने ऐलान किया है सर, जिस पर विपक्ष कह रहा है कि पुरानी बोतल में नई शराब है ये सर।
सर, पहले तो आप बोलिए ना, तो उनसे आप पूछिए पुराना पेंशन जो लोगों का डिमांड, ये यूनिफाइड बिल क्या है पूछे हैं, कौन परसेंटेज 10 होगा, कितना काम करेगा, जितना काम करेगा। पुराना पेंशन कुछ और है, पुराने पेंशन पर न सवाल है भाई। कर्मचारी, अच्छा ये पुराने कर्मचारी से लेके सबका सवाल है। तो यूनिफाइड पेंशन तो समझिए कि इस सरकार की सबसे मतलब बकवास निर्णय है। यह कर्मचारी को मजदूर बनाने वाला निर्णय है। बिल्कुल कृपा आप करेंगे, मतलब सारे बेईमानी शैतानी को ढकने के लिए आपने हर मुद्दे में कॉरपोरेट को बेनिफिट और कॉरपोरेट सिस्टम को लाना। ये कर्मचारी के लिए कोई यूनिफाइड पेंशन नहीं है, इस पेंशन का कोई औचित्य नहीं है और ये 10% भी लाभान्वित नहीं होंगे। ये बिल्कुल हर तरह का कानून ही इनका बिल्कुल इस देश में आम आदमी के हित में नहीं होता। ये कर्मचारी विरोधी तो सब दिन से हैं, नौकरी पेशा ही अब ये खत्म कर दिए हैं। तो पुराना कर्मचारी की बात तो इन्होंने की नहीं। अग्निवीर आप उठा के देख लीजिए तो नौकरी पेशा वाले, अच्छा बैंकिंग की बहाली होती नहीं है और रेलवे की बहाली होती नहीं है, न्यू नौकरी कोई है नहीं। तो ये जो यूनिफाइड पेंशन है तो अपने फायदा के लिए इन्होंने ले आया। नौकरी अब होनी नहीं है, किसी को रोजगार मिलना नहीं है। अब प्राइवेट नौकरी की बात आप कर रहे हैं, पुराना पेंशन कुछ और था और अब अभी निजी प्राइवेट पेंशन में भी जो आप बात हो रही है, तो ये प्राइवेट पेंशन, प्राइवेट जो रोजगार की बात कर रहे हैं, किसकी बात कर रहे हैं, कौन है उसमें? प्राइवेट रोजगार में किसके यहाँ मिलेगा? आप उठा के देखिए ना, कॉर्पोरेट के यहाँ ही ना। तो यूनिफाइड पेंशन बकवास है, इसका कोई मतलब नहीं है।
जातीय जनगणना को सर,
बिहार में मनोज तिवारी ने कहा है कि rahul gandhi को मेंटल हेल्थ चेकअप की जरूरत है।
इलाज की जरूरत है जाति जनगणना को लेकर।
इसको
rahul gandhi जी को मनोज तिवारी ने कहा।
कुत्ता हाथी चले बाजार, कुत्ता भूखे हजार।
जातीय जनगणना।
आकाश पर थूक फेंकिएगा तो मुंह पर ही ना पड़ेगा। अब कोई काम ही नहीं है इन लोगों के पास।
इधर देखिएगा भैया सामने।
हिंदू मुसलमान के आधार पर और बैकवर्ड फॉरवर्ड के आधार पर ये चुनाव जीतते हैं। ये लोग हर बातों में नेहरू, rahul gandhi, तो हमको तो कभी कभी डर लगता है कि जो लोग ऐसी बात करते हैं क्या उनके घर में rahul gandhi के लोग ही घूमेंगे क्या? उसके अंगना में rahul gandhi का सब कुछ दिया हुआ है क्या?
rahul gandhi जी को किसकी ज़रूरत है, किसकी ज़रूरत नहीं है। rahul gandhi जी सक्षम है अपना इलाज कराने के लिए, ठीक है ना। इलाज उन लोगों की ज़रूरत है जो rahul gandhi से डरते हैं, जो rahul gandhi की सच्चाई का खौफ है जिसके भीतर। और हम नेक सलाह देंगे, rahul gandhi या नेहरू परिवार को गरियाने से बेहतर है 10 साल में और तीसरे बार जनता जो आपको मौका दी है उसमें आप विशेष राज्य विशेष पैकेज के लिए लड़िए। बिहारी हैं आप, उठाइए विशेष पैकेज विशेष राज देने के लिए। ST SC bill पर जो आज EBC OBC पर जो हमला है लेटरल एग्जामिनेशन को लेके, सारे OBC और EBC के बच्चों को जो मारने की तैयारी है उसकी चर्चा करिए। और एक तो पहले ही OBC को क्रीमी लेयर में आपने झगड़ा लगा के मार दिया, अब ST SC में क्रीमी लेयर ला करके आप ST SC को ख़त्म करना चाहते हैं। तो आप जो लगातार आदिवासी, दलित, EBC, OBC के बच्चों और जीनियस बच्चों को की ज़िंदगी पर लेटरल एग्जामिनेशन को लेकर ख़त्म करना और अध्यादेश नहीं ला रहे। 67% जो आरक्षण इस सदन ने लाया था nitish kumar ji एंड गवर्नमेंट, तो हम जानना चाहेंगे उस पर अध्यादेश क्यों नहीं आया। और जाति जनगणना nitish kumar जी भी थे, तो जाति जनगणना में जब nitish kumar जी खुद ही करवाए तो इलाज की जरूरत पहले bjp वालों की है कि nitish kumar के साथ सरकार बनाए हुए हैं। महबूबा मुफ्ती के साथ पहले ही लव मैरिज कर चुके थे ये। और आज rahul gandhi जी या कांग्रेस लोकतांत्रिक मूल्यों पर, कब महबूबा अलगाववादी के साथ bjp जो गाली देता था, तो पहले ही bjp ने शादी लव मैरिज करके फिर तलाक ले लिया। और nitish kumar जी जो सबसे पहले OBC, Congress के बाद गहलोत के बाद जाति जनगणना की बात nitish kumar जी ने किया, और nitish kumar जी के नेतृत्व में ही ये सरकार चला रहे हैं, तो इलाज किसका होना चाहिए, bjp का कि rahul gandhi जी का? तो पहले अपना इलाज कराए ना भाई।
सर, बिहार में अपराध कौन करा रहा है?
हाँ,
बिहार में अपराध कौन करा रहा है?
नेता, माफिया और पदाधिकारी तीनों मिलके। ये जमीन माफिया, नेता माफिया तो बोले ही, इसमें आरजेडी या फलना कौन चीज आ गया?
आरजेडी में जिस तरीके से भागदौड़ हो रही है, पहले बिरसम पटेल, अब श्याम रजक।
सर हमको तो समझ में नहीं आता है। हम अपने अपराधी की ना बात करिएगा तो 90% अपराधी नेता को और पैसा के बदौलत एक तो नहीं देखते हैं। कॉर्पोरेट दुकान चला रहा है, सब माफिया को ला ला करके जितना अपराधी बलात्कारी है उससे कह रहा है कि हम ही बनाएंगे।
तो आप देख नहीं रहे हैं। कल हम गए हाजीपुर, दोनों बच्चे का मर्डर हुआ, उसमें कह दिया बेटा इसका मोहब्बत करता था इसलिए गोली मार दिया। तो मोहब्बत करने को आप क्या मतलब, कोई मोहब्बत कर रहा है इसलिए गोली मार दिया जाए, ये जस्टिफाई है? आप हमको बताइए ना। अब बेटा यदि किसी से मोहब्बत किया तो बाप को गोली मारिएगा, और वो भी जस्टिफाई है। और एक लड़का जो 18 साल जिसको आप गोली मारे हाजीपुर में, उसको भी आपने कह दिया ये मोहब्बत है।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।